दोस्तों नमस्कार, एजीएस टेक्नोलॉजी का आईपीओ मार्केट में आ गया है। जानेंगे इस आईपीओ के बारे में हर वो डिटेल, जैसे कि मार्केट में GMP अभी क्या चल रही है एजीएस आईपीओ की, कंपनी का फाइनेंशियल क्या है, कंपनी के पीयर क्या बोलते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी मैं देने वाला हूं इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर ले, ताकि ऐसी ही यूजफुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलती रहे। एजीएस टेक्नोलॉजी जो कंपनी है ये बेसिकली एटीएम मैनेज्ड सर्विस और लार्जेस्ट डेवलपर है पॉश टर्मिनल मशीन्स जो आते हैं, जो कि पेट्रोलियम पेट्रोल पंप्स और भी जो शॉप वगैरह में अवेलेबल आप लोगों को दिखते होंगे, जिसमें स्वाइप करके आप पेमेंट करते हैं। इसकी लार्जेस्ट डेवलपर कंपनी है जो कि तीन मॉड्यूल में काम करती है। पहला मॉड्यूल है इनका पेमेंट सॉल्यूशन, दूसरा मॉड्यूल है इनका बैंकिंग ऑटोमेशन सॉल्यूशन और तीसरा है अदर ऑटोमेशन सॉल्यूशंस। करंट में कंपनी 50 से ज़्यादा बैंक्स कस्टमर है कंपनी के, जिसमें से mainly ICICI bank, Axis bank, HDFC bank जैसे दिग्गज आते हैं। और साथ ही साथ इंडिया की 2200 सिटीज़ में ये अपनी सर्विसेज दे रही है। और बोला जाए तो चार लाख बीस हज़ार मशीन्स और कस्टमर टच पॉइंट्स इनके ऑलरेडी अवेलेबल हैं। तो बेसिकली सर्विसेज जो है इनकी एटीएम सेल करती है ये बैंक्स को और उनको मैनेज करने का भी काम करती है। पॉश मशीन की भी इनकी सेलिंग है और इंस्टॉल करके वहाँ से भी इनका पेमेंट्स आता है। तो switch and payments, ATM outsourcing, digital payments, fraud management, POS and merchant solution outsourcing, mobile wallet, agency banking, cash management जैसे सर्विसेज ये पूरे के पूरे प्रोवाइड करती है। रिवेन्यू की बात कर ले तो कंपनी का रिवेन्यू, जैसा कि मैंने बताया कि तीन मॉडल में कंपनी काम करती है, तो सबसे ज़्यादा जो रिवेन्यू है इनका बैंकिंग पेमेंट सॉल्यूशन के थ्रू आता है। सेकंड नंबर पे फोर्टी परसेंट का रिवेन्यू इनका बैंकिंग ऑटोमेशन सॉल्यूशन से आता है और थर्ड जो है टेन परसेंट का रिवेन्यू इनका अदर ऑटोमेशन सॉल्यूशन से आता है। बैंकिंग के बिजनेस से रिलेटेड कुछ डिटेल मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाऊंगा, जैसे कि आप लोग समझ पाए कि बैंकिंग का फ्यूचर प्रोस्पेक्ट क्या है या किस लिए आपको इस आईपीओ में पैसे लगाना चाहिए। तो एक चार्ट आप लोगों के सामने है, debit card usage at ATM versus POS machine. तो 2011 से 2017 तक का ये जो डेटा है आप लोगों के सामने है कि कंटिन्यू 2011 से पॉश मशीन की जो रिक्वायरमेंट है कंटिन्यू बढ़ी है और उसके यूजेस भी कंटिन्यू बढ़ते चले गए हैं। और जो ग्रोथ है आप एज पर एटीएम यूजेस के अकॉर्डिंग आप देखोगे तो पॉश मशीन की ग्रोथ यहाँ पर ज़्यादा दिख रही है। बात कर लेते हैं एटीएम डिस्ट्रीब्यूशन इन इंडिया की, तो आप लोग देख सकते हैं 2014 से 2017 तक बहुत ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पर दिखता नहीं, कंटिन्यू एटीएम लग रहे हैं लेकिन एक लेवल में ही लग रहे हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई बहुत ज़्यादा हाइक या बहुत ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पर दिखाई नहीं देता। लेकिन एक डेटा ये भी कहता है कि अभी इंडिया में जो है पर एक लाख पर्सन के पीछे जो एटीएम है यहाँ पर काफ़ी कम है, उन्नीस एटीएम हर एक लाख लोगों के पीछे अवेलेबल है फिलहाल में अभी, जो कि डेटा अगर आप चाइना में देखोगे तो लगभग छिहत्तर एटीएम एक लाख लोगों के पीछे यहाँ पर है। और ग्लोबल एवरेज भी अगर निकालेंगे तो 40 एटीएम पर वन लाख पर्सन यहाँ पर है। तो यहाँ पर एटीएम सेलिंग जो मेन बिजनेस है कंपनी का और एटीएम को जो मैनेज करने का जो मेन बिजनेस है वो यहाँ पर आगे बढ़ता हुआ और भी दिखाई दे सकता है। फाइनली बात कर लेते हैं आईपीओ के ओवरव्यू की। तो इशू साइज जो है पूरा का पूरा 680 करोड़ का इशू साइज है, जो कि पूरा ओएफएस है, ऑफर फॉर सेल निकाला गया है। कोई भी इशू यहाँ पर फ्रेश इशू नहीं है। इशू डेट जो है आईपीओ ओपन हो रहा है 19 जनवरी को, 21 जनवरी को आईपीओ क्लोज हो जाएगा। Price बैंड यहाँ पर एक सौ छियासठ रुपये से एक सौ पचहत्तर रुपये का रखा गया है। एक लॉट में पचासी शेयर होंगे। रिटेल पोर्शन यहाँ 35% का है और फेस वैल्यू कंपनी की दस रुपये की है। इशू के ऑब्जेक्टिव की बात कर ले तो जैसा कि मैंने बताया कि पूरा का पूरा जो आईपीओ है वो ओएफएस के थ्रू लाया गया है, तो पूरा का पूरा पैसा यहाँ पर शेयर होल्डर्स और प्रमोटरों की जेब में जाने वाला है। किसी भी प्रकार का कोई भी पैसा यहाँ पर कंपनी के वर्किंग कैपिटल के रूप में यूज नहीं होने वाला। बात कर लेते हैं पीयर ग्रुप कंपैरिजन की। तो कंपनी ने जो डीआरएचपी सेबी को फाइल की है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो कंपनी के अनुसार कोई भी इनकी पीयर ग्रुप फिलहाल अभी मार्केट में लिस्टेड नहीं है। लेकिन इस सेक्टर की ही, इस कंपनी के जैसा ही काम करने वाली कंपनी सीएमएस का पिछले महीने आईपीओ आया था और आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने उस आईपीओ में इन्वेस्ट भी किया होगा। बहुत ज़्यादा लिस्टिंग गेन नहीं हुई थी, वहाँ दो से तीन परसेंट की लिस्टिंग गेन हुई थी। बट यहाँ कंपनी का कहना है कि कंपनी जिस मॉड्यूल में काम करती है उसका कोई पीयर फिलहाल अभी मार्केट में लिस्टेड नहीं है। फाइनेंशियल्स की बात कर ले तो कंपनी का फाइनेंशियल्स ठीक ठाक ही लगता है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर आप देखते हैं मार्च 2019 में तो छियासठ करोड़ रुपए का प्रॉफिट था कंपनी को, मार्च 2020 में बढ़ के तिरासी करोड़ हो गया, लेकिन मार्च 2021 में ये प्रॉफिट गिरकर चौवन करोड़ पर आ गया। फिलहाल अभी कंपनी पर लगभग 1700 करोड़ रुपए का डेट, ऐसा बताया जा रहा है कि 1700 करोड़ रुपए के आसपास का डेट है और मार्च 2022 के फाइनेंशियल ईयर में कंपनी का जो प्रॉफिट है और भी कम होता दिखाई दे सकता है। एंड फाइनली बात कर लेते हैं कंपनी के ग्रे मार्केट प्रीमियम की आईपीओ के। तो यहाँ पर जो GMP चल रही है अभी इस आईपीओ की लगभग पच्चीस रुपए से तीस रुपए के आसपास चल रही है, जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं लगती है। हो सकता है यहाँ से अगर मार्केट में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव हो तो यहाँ पर और भी GMP गिरती हुई आपको दिख सकती है। एंड फाइनली बात कर लेते हैं आईपीओ के रेटिंग की। तो रेटिंग यहाँ पर सिक्स की दी गई है आउट ऑफ टेन में, तो आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोगों को यहाँ पर पैसा लगाना है या नहीं लगाना। मेरे व्यू की बात करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा बचना चाहिए, क्योंकि कंपनी यहाँ पर पूरा का पूरा ओएफएस लेके आई है 680 करोड़ का। GMP भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता नहीं। यहाँ से अगर निफ्टी 200-300 पॉइंट अगर करेक्ट हो जाता है तो यहाँ पर GMP माइनस में भी आ सकती है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि बजट तक मार्केट स्टेबल रहेगा और ठीक ठाक रहेगा। तो डिसीजन आप लोगों के हाथ में है कि पैसे इस आईपीओ में लगाना है या नहीं लगाना। एंड आईपीओ के टाइमलाइन की बात करें तो आईपीओ ओपन हो रहा है 19 जनवरी को, 21 जनवरी को क्लोज हो जाएगा आईपीओ। अलॉटमेंट आपको 27 जनवरी को आ जाएंगे, रिफंड आपके 28 जनवरी से इनिशिएट हो जाएंगे, शेयर आपके डीमैट अकाउंट में 31 जनवरी को आ जाएगा और फाइनली आईपीओ की जो लिस्टिंग है सेकेंडरी मार्केट में वो फर्स्ट ऑफ फेब को हो जाएगी। तो आई होप कि मैंने आईपीओ से रिलेटेड काफ़ी कुछ जानकारी आप लोगों को दे दी है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, thank you so much for watching.